कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn with focus पर। हम लोग क्या पढ़ रहे थे? फिजिक्स क्लास ट्वेल्थ के समय चल रहे थे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो विगत वर्षों में पूछे गए हैं और आने वाले समय में भी क्या उनके प्रश्न बोर्ड परीक्षा में आने की जिनकी संभावना है, हम लोग चालू करते हैं। तो आज पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे कि दो समांतर धारावाही चालकों के मध्य बल, ठीक है, इसको क्या कहेंगे? Two force between two current carrying conductor, force between two current carrying conductor, ठीक। अच्छा, इसको जानने के पहले हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं, हालांकि आप लोगों ने पढ़ा होगा कि लॉरेंज बल क्या होता है, लॉरेंज फोर्स क्या होता है, लॉरेंज बल क्या होता है, हमने क्या सीखा था। अच्छा, कोई भी चार्ज अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में रख, रखा हुआ हो तो उस पर लगने वाला बल कितना होता है, इसको हम क्या पढ़ते थे, एफ इक्वल टू क्या होता है, क्यू डॉट ई, है ना। और अगर वो उस पर मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है तब लगने वाला बल कितना होता था, Q into V dot V cross vector B, ये हमने पढ़ा था। और इन दोनों को जोड़ के हम लोग क्या बनाते थे, लॉरेंज फोर्स होता था ना, जो क्या होता था, F E plus F B, जो हम लोगों ने पढ़ा था। लॉरेंज बल क्या होता है, जब किसी भी चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड में कोई चार्ज इंटर करता है तो उस पर एक फोर्स क्या करने लगता है, वो उस एक फोर्स को एक्सपीरियंस करता है, उस फोर्स को क्या कहते हैं, लॉरेंज बल कहते हैं। तो हमने यहाँ से सीखा था। तो यहाँ पे हम देखते हैं एफ ई कितना, Q E plus F B कितना, Q into V vector B, है ना। तो अगर हम कह दें ये हमारा क्या होगा, एफ एल होगा, और इसमें क्यू कॉमन भी ले सकते थे, क्यू कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा, vector E plus vector V cross vector B. ये आप लोगों पढ़ के रखे हैं, पढ़ रखे हुए हैं। अगर यही ई, चूंकि अगर चार्ज मूव नहीं कर रहे हैं तब ये वाला फील्ड क्या होता है, जीरो होता है, और ये वाला फील्ड काम करता है। जैसे कब, ये थोड़ा सा समझने की बात है, आप लोग ध्यान रखिएगा कि कौन सा चार्ज फोर्स को मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फोर्स को कौन से चार्ज एक्सपीरियंस करते हैं। किसी भी कंडक्टर में अगर चार्ज चलना चालू होते हैं तो ये प्लस टू माइनस बनाए, माइनस इधर चलेंगे, और इनके अंदर सबको पता है जो पॉजिटिव चार्ज होंगे वो स्थिर होते हैं, वो मूव नहीं करते। मूव कौन करेगा, केवल माइनस वाले जो इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं, कितने से, वीडी से, वीडी से मूव करेंगे। और जब ये मूव करेंगे तो यही क्या बनाएंगे, मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं। क्या बनाते हैं, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक। तो मैग्नेटिक फील्ड कौन बनाता है, यही जो मूव करते हैं, पॉजिटिव चार्ज मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनाते हैं। तो अब यही मैग्नेटिक फील्ड बना रहे होते हैं तो इनकी वेलोसिटी कितनी, वी। तो ये याद रखिएगा, इसका नेट चार्ज, नेट चार्ज इसमें क्या होता है, जीरो, इसलिए इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं बनाता करंट कैरिंग कंडक्टर, क्या बनाता है, मैग्नेटिक फील्ड।
हम कहें उस मैग्नेटिक फील्ड को हमको जब निकालना था तो हम लोग क्या देखेंगे, Q cross vector V cross vector B. और सबने बचपन में पढ़ा है ए क्रॉस वेक्टर बी क्या होता है, ए बी साइन थीटा, और ए बी साइन थीटा मतलब वी बी क्या हो जाएगा, साइन थीटा होगा। तो इसी को हम लोग क्या कहते थे, जब इसको हम मैग्नीट्यूड में लिखेंगे F equal to Q V B sine theta, और यही लॉरेंज बल होता था। और थीटा मैक्सिमम कब होगा, जब 90 डिग्री हो, अर्थात किसी भी, जब क्या हो मैग्नेटिक फील्ड कैसा हो, परपेंडिकुलर हो, उसमें कोई भी चार्ज चल रहे हो ना, हम एक कंडक्टर को क्या करें, मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर रखें, तब कितने का एंगल होगा, थीटा इक्वल टू 90। जब थीटा 90 होगा तो साइन 90 कितना हो जाएगा, 1। तो एफ इक्वल टू क्या होगा, क्यू वी बी। और इसको कौन सा बल कहते हैं, लॉरेंज बल। कौन सा बल कहते हैं, लॉरेंज बल। तो लॉरेंज बल क्या होता है, जब किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में ना, मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर कोई चार्ज इंटर करता है तो उस पर एक फोर्स लगने लगता है, एक बल लगने लगता है, और उस बल को हम लोग क्या कहते हैं, लॉरेंज बल कहते हैं। ये आप लोग पढ़ चुके हैं, एक बार फिर से मैंने बता दिया है, आपका रिवीजन हो चुका। तो ये लॉरेंज बल है। इसके बाद हम लोग क्या देखते हैं कि ये जो लॉरेंज बल है, मैं इसको यहाँ से दिखाता हूँ, F equal to F L equal to Q cross vector V cross vector B. ये अगर मान लीजिए आपके पास एक चालक तार होता, इस चालक तार की लंबाई कितनी होती, एल होती। इसमें अगर माइनस चार्ज चलना चालू करेंगे, यही क्या बनाएंगे, मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं। और ये हमने कहा ये यहाँ से यहाँ तक की अगर पहुँचे आखिरी माइनस, और चूंकि जब भी, अ, माइनस इलेक्-, जब इलेक्ट्रॉन च-, फिर इलेक्ट्रॉन चलना चालू करते हैं, मैग्न-, कब चलेंगे, जब हम इसमें एक बैटरी को लगाएंगे और उस बैटरी से क्या करें, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कराएं, पीडी को क्रिएट कराएंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे होगी, plus to minus, electric field ऐसे होगी, माइनस ऐसे चल रहे होंगे। और करंट कैसे फील्ड चलती है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में, प्लस टू माइनस, ये आई। और अब इस इलेक्ट्रिक फील्ड में ज-, अ, जबकि इलेक्ट्रॉन फ्री चलना चालू करते हैं तो हम क्या कहते हैं, वो ड्रिफ्ट हो रहे होते हैं, और उनकी वेलोसिटी को क्या कहते हैं, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। और ड्रिफ्ट वेलोसिटी को किससे दिखाते हैं आप लोग, वीडी से। ठीक, चल रहा है। हम कहते हैं यहाँ से यहाँ तक की जाने में कितना समय लेता है, टी लेता है। तो ये पूरी एल डिस्टेंस को ट्रेवल करने में कितना समय लेगा, बोलो, टी समय लेता है। तो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, स्पीड इंटू टाइम। तो स्पीड कितनी, वी डी, टाइम कितना, ये यही तो होता है, speed into time equal to distance. Distance कितनी, एल। तो हमने ये देखा, ये होता है, इसको ज़रूरत पड़ेगी तो हम यूज करेंगे। मेरी ये इक्वेशन थी, मैंने कहा एफ एल इक्वल टू क्या, क्यू को टी से भाग करा दिया और वेक्टर we को भाग करा दिया, किससे भाग नहीं, यहाँ भाग कराया मैंने, तो यहाँ क्या, क्या कराएंगे, मल्टीप्लाई करा दिया इंटू क्रॉस वेक्टर बी। अब वी क्रा-, वेक्टर we गुणे कितना? टी। ये क्या हो गया? स्पीड इंटू टाइम। और इसी को ड्रिफ्ट वेलोसिटी ये होती तो मैंने इसको ड्रिफ्ट वेलोसिटी के साथ दिखा दिया। और ये कितना लिखेंगे? अच्छा क्यू अपान टी क्या होता है? सबको पता है। I equal to क्या होती थी? क्यू अपान टी होती थी। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? आई लिखेंगे। और इसकी यह क्या लिख देंगे? बोलो, एल लिखा जाएगा। और इसकी यह क्या लिखेंगे? बी पहले से ही है। और ये डायरेक्शन है, क्यों? वेक्टर दिखाएँगे। ठीक, तो I L B आया। और ये क्या दोनों डायरेक्शन को दिखाती हैं, है ना। और जब मैं इसको मैग्नीट्यूड में क्यों लिखूंगा परिमाण के साथ, तो एल बी क्या हो जाएगा? साइन थीटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? I L B sine theta. ठीक, यही फार्मूला प्रूव किया था। इसको आप लोग ढंग से लिखें तो I B L sine theta कहीं कहीं लिखा हुआ मिलेगा। आई बी एल अर्थात किसी चालक तार में लगने वाला बल। अच्छा, कैसे लगता है इसकी डायरेक्शन आप लोगों ने निकालना सीखा था कि मान लीजिए कोई मैग्नेट होता, दो मैग्नेट के बीच में नॉर्थ और ये नॉर्थ पोल है, ये इसका साउथ पोल है, इसमें एक वायर रखा हुआ है नॉर्थ टू साउथ, क्या होगी? मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी ये। तो क्या है एक दूसरे के परपेंडिकुलर। तो थीटा हमने पहले से मान लिया क्या है? परपेंडिकुलर। क्यों? क्योंकि मैंने ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, मैं वायर को ऐसे रख रहा हूँ, क्या है एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। तो थीटा 90 हो जाएगा तो एफ बराबर क्यू वी बी ही होगा। और उसी के आधार पर यहाँ भी थीटा 90 रखोगे तो एफ बराबर क्या होगा? आई थीटा 90, तो एफ बराबर आई बी एल। तो ये आप लोग याद रखेंगे। बी स्मॉल माना है तो स्मॉल रखिए। थोड़ा जल्दी तो नहीं हो रहा है, स्पीड बनाते रहिए क्योंकि बोर्ड परीक्षा आप लोगों की आने वाली है। तो हमने कहा थीटा कितना 90, और इसमें जब मैंने करंट फ्लो कराई तो इस लग, इस पर क्या लगेगा? बल लगेगा। क्यों? क्योंकि ये भी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा। दोनों मैग्नेटिक फील्ड लग, बनाने की इसमें भी चुंबकीय क्षेत्र बनेगा ऐसे। और चुंबकीय ऐसे क्यों बनेगा? क्यों? क्योंकि हमको इस ये करंट और ये ऐसे है ना। तो अब इसके कारण इस तार पर क्या आरोपित हो जाएगा? एक बल। और वो बल कितना लगेगा, उसकी डायरेक्शन कैसी होगी, हम कैसे निकालेंगे? फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से। फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम क्या कहता था कि अगर तीनों एक दूसरे के मैं परपेंडिकुलर लंबवत फैलाऊं तो ये मध्य मध्यमा उंगली, बीच वाली उंगली क्या करे, अगर ये धारा की दिशा को दिखाए और ये तर्जनी किसको दिखाए, चुंबकीय क्षेत्र को दिखाए, तो ये लगने वाले बल की दिशा उस तार पर लगने वाले, चालक तार पर लगने वाले बल को दिखाएगा। हमने कहा इसमें आई कहाँ जा रही है? ऊपर। तो ये आई है, आई को मैं कहाँ करूँगा? ऊपर किया। लेकिन आई को ऊपर किया तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, चुंबकीय क्षेत्र तो ऐसे, तो ऐसे दिखाने के लिए मैंने क्या किया, इसको कहाँ आ गए, ये ऐसे आ गए। तो चुंब, तो अब बताओ अंगूठा किसको दिखाएगा? बल की दिशा को। बल किधर की ओर? बाहर की ओर। अगर तार मैग्नेट ऐसे रखे होते, उनके बीच तार होता तो कहाँ? ऊपर की ओर। ये मतलब तार कहाँ उठेगा? ऊपर की ओर उठेगा, यहाँ बाहर की ओर। तो इसका मतलब इसमें तार कहाँ उठेगा? बाहर, ऊपर की ओर ना। अगर मैग्नेट ऐसे है, इनके बीच तार ऐसे ऊपर लगेगा और उसको जब दिखाओगे तो ऐसे हो जाएगा, यही बाहर की ओर। ठीक, तो इसकी डायरेक्शन हमको निकालने सीख लिया। इसको जरूरत पड़ेगी कब? जब हम क्या पढ़ेंगे, दो समांतर धारावाही चालकों के मध्य क्या निकालना है, चालकों के मध्य क्या छूट गया, बल छूट गया, बल को जोड़ लो यार, यहाँ चालकों के मध्य बल, force between two current carrying conductor. तो यहाँ तक कि किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इसके बाद हम लोग क्या पढ़ते हैं, लड़का एक ने कमेंट किया था कि जो है डस्टर यूज करो, तो आज डस्टर से ही मिटाते हैं, लेकिन डस्टर से मिटाने में मज़ा हमको नहीं आती, इसलिए हम जो है कपड़ा यूज करते हैं, ठीक है। देखो इसलिए डस्टर से अच्छा कपड़ा रहता है। हमने ये सीख लिया। अब मुझको क्या ज़रूरत है, दो समांतर धारावाही चालक तार रखेंगे और उसमें मैं करंट फ्लो कराऊंगा। मैंने दो समांतर धारावाही चालक तार लिए ऐसे, एक ये, इसमें मैंने करंट कितनी फ्लो कराई, I one कराई, और एक ये लिया, और दोनों की लंबाई कितनी कितनी, एल एल, ठीक है, लंबाई कितनी, एल। अब इसमें करंट फ्लो हो रही, तो तुमको पता है कि ये क्या बनाएगा, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, देखो, हम्म, ये अंगूठा और ये कर्ल करोगे तो किधर की ओर, अंदर की ओर, ये सब आपको पढ़ा चुका हूं मैं ना। तो हम क्या देख रहे हैं, ये मैग्नेटिक फील्ड इस पर पहुंच गया इस तार के कारण। तो इस तार में जब करंट मैंने फ्लो कराई तो इसका मैग्नेटिक फील्ड यहाँ भी है, तो हम कहेंगे इस पर, यहाँ इस मैग्नेटिक फील्ड पर इस तार के कारण मैग्नेटिक फील्ड चुंबकीय क्षेत्र यहाँ तक की है, तो इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण यहाँ भी चुंबकीय क्षेत्र होगा, और यहाँ कितना होगा, हमने कहा पहले तार के कारण कितना है, बी वन है। अच्छा, बी वन की डायरेक्शन कैसी है, ये मैंने तार ऊपर किया और इसको अंदर, तो किधर की ओर जा रहा है, अंदर की ओर, और अंदर की ओर जब जाता है तो हम लोग किससे दिखाते हैं, क्रॉस से, ठीक। अब मैं इस तार में जब मैं धारा को प्रवाहित कराऊंगा कितनी, आई टू, तो ये भी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, चुंबकीय क्षेत्र। अब ये जब ये भी चुंबकीय क्षेत्र बनाएगा तो क्या लगाएंगे, एक दूसरे पर बल लगाएंगे, सबको पता है। एक मैग्नेट लेते थे, दूसरा लेते थे, इसका चुंबकीय क्षेत्र का इसका चुंबकीय क्षेत्र, क्या करते थे, अट्रैक्ट करते थे, कभी रिपल करते थे, वही काम यहाँ होना है। तो इसके कारण भी चुंबकीय क्षेत्र बनेगा। तो जब दोनों चुंबकीय क्षेत्र बनाएंगे तो यह तार इस पर फोर्स लगाएगा, ये इस पर भी लगाएगा। तो मैं पहले इसके बारे में देखता हूँ कि ये इस पर कितना बल आरोपित करेगा, पहला तार इस पर कितना बल लगाएगा, मुझको ये देखना है। तो मैंने कहा कितना बल लगाएगा, उसके कारण उसको देखने के पहले मैं देखता हूँ कि मेरे चुंबकीय क्षेत्र कितना बना, बी वन बना। तो सबने पढ़ लिया था कि मैंने स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर के कारण बताया था कि इसमें जब कोई एकदम नियरेस्ट होता था तो B one, B equal to कितना होता था, आप लोगों ने पढ़ा था mu naught upon two pi into I upon R पढ़े थे ना, प्रूव कराया था। उसी के हिसाब से मैं कहूँगा जब, अ, मैं जब पहले तार के तार में प्रवाहित धारा के कारण तार टू पर है ना, यह तार टू ना कहकर कहते हैं एल, एल दूरी, कितनी दूरी मानी है मैंने, यहाँ स्मॉल are distance मान लो, स्मॉल are दूरी पर तार टू, ब्रैकेट में तार टू ना, पर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्या मानेंगे, चुंबकीय क्षेत्र कितना, बी वन, पहले के कारण कितना माने, बी वन, कितना हो जाएगा, mu naught upon two pi into पहले में करंट कितनी है, I one है, डिस्टेंस कितनी है, आर है, इक्वेशन वन हो गई, इक्वेशन वन नहीं, केवल चुंबकीय क्षेत्र। अब इसमें जब मैं करंट को फ्लो कराऊंगा, धारा प्रवाहित कराऊंगा, तो क्या करेगा ये, मैं चूंकि मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, देखो इसके कारण यहाँ मैग्नेटिक फील्ड है, और जब यहाँ मैग्नेटिक फील्ड है और सबको पता है किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में कोई तार रखते हैं, करंट करिंग कंडक्टर रखते हैं, उसमें धारा को प्रवाहित कराते हैं, तो उस पर क्या आरोपित होता है, एक बल, जो मैंने अभी देखा था। तो इस तार पर क्या आरोपित होगा, बल, और उस बल की डायरेक्शन कैसी होगी वो हमको निकालना है, वो हम बाद में निकालते हैं, लेकिन इस पर एक बल लगेगा, तो बल क्यों लगेगा बोलो, इस तार पर बल लगेगा, किसके कारण लगेगा, इसके कारण लगेगा। जब मुझको ऐसे दिखाना होता तो हम क्या कहेंगे, एफ टू वन, तो एफ टू वन का मतलब मैं लिख दूं एफ टू वन, इधर लिख लो, याद रखना, एफ टू वन का मतलब कि तार चालक तार दो पर एक के कारण लगने वाला बल, एक के कारण लगने वाला बल, ठीक। तो जिस पर लगता है उसको पहले लिख-, लिखते हैं और जिसके कारण लगता है उसको बाद में। तो इसको ऐसे लिखा जाता है, force on two due to one, due to one, conductor one, force on two दूसरे पे लगा हुआ है, किसके कारण, पहले के कारण। तो ये वेक्टर नियम लिख, आपको लिखना आता ही है। तो अब डायरेक्शन कैसी होगी इसको मुझको देखना है, तो हम लोग बाद में देखते हैं। पहले क्या देखा जाए, इस पर जो बल लग रहा है वो कितना होगा, वेक्टर एफ टू वन। अच्छा अभी हमने पढ़ा था लगने वाला बल प्रूव कराए थे, क्या होता था, आई बी एल, गुड। तो आई बी एल, तो चूंकि अब इस पर बल लग रहा है, बल तो इसी पर लग रहा है, लेकिन किसके कारण लग रहा है, इसके कारण लग रहा है। और इस पर मैग्नेटिक फील्ड कितना है, बी वन है, कितना है, बी वन। और इस पे कितनी करंट फ्लो हो रही, आई टू फ्लो हो रही, तभी इस तार में बल लग रहा है। आई टू अगर ना फ्लो होती तो कोई बल ना लगता है, क्यों, क्योंकि ये मैग्नेटिक फील्ड बनाता ही ना। तो हमने क्या देखा, I two B one L. अब यहाँ पे बी वन की वैल्यू हम लोग क्या लिखते हैं, mu naught upon two pi into I one upon R into L equal to vector F two one. इनको ढंग से लिख लें और इसको अगर इधर लाएं, हम कह दें पाँच मीटर तार होता तो उस पर बीस न्यूटन का बल लग रहा होता, तो एक मीटर तार पे कितना लगेगा, आपने तुरंत बता दिया चार न्यूटन। कैसे लाया, बीस को हमने क्या कर दिया, पाँच से डिवाइड करा दिया। अर्थात कि अगर हमको पर यूनिट प्रति मीटर लंबाई पर बल निकालना है तो एल को कहाँ लाना होगा, डिवाइड में लाना होगा। तो F two one upon L. तो इसको मैं ढंग से लिखता हूँ, I one I to को साथ में लिख लूँ, mu naught upon two pi into I one I two upon R. अब ये क्या हो गया, प्रति एकांक लंबाई पर लगने वाला बल है ना, प्रति एकांक लंबाई पर लगने वाला बल है ना, गुड, लगने वाला बल। तो आप लोगों को ये याद रहेगा। अब हमने ये देखा, इसके बाद हम्म गुड, अगले ही इक्वेशन पे चलते हैं। ये इसके कारण इस पे लगने वाला बल है, डायरेक्शन निकालना है। तो मैं कह दूं कि तो इसकी डायरेक्शन कैसी होगी, डायरेक्शन कैसी होगी उसको निकालने के पहले हम लोग ऐसा करते हैं कि इसके कारण इस पर जो चुंबकीय क्षेत्र बनता है, अब इसमें भी धारा प्रवाहित कराई तो ये भी चुंबकीय क्षेत्र बनाएगा। ये बनाना चालू किया ऐसे, ये ऐसे ऐसे आता जाएगा, तो इसके कारण यहाँ भी चुंबकीय क्षेत्र हो गया, और इसमें करंट फ्लो हो रही तो ये भी मैग्नेटिक फील्ड बनाया हुआ, तो इस पर भी बल लगेगा। तो ये कितना बनाएगा, हमने कहा ये दूसरा तार इस पर यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र इसका कितना होगा, बी टू होगा। तो हम बी टू को निकालते हैं, वही लिखोगे, दूसरे तार के कारण प्रवाहित धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र बी टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, mu naught upon two pi into, इसमें कितनी करंट फ्लो हो रही, आई टू फ्लो हो रही, तो आई टू के कारण डिस्टेंस कितनी, वही आर है, ठीक है। अब इस पर जब, चूंकि इसमें करंट फ्लो होगी तो इस पर भी बल लगाएगा यह चुंबकीय क्षेत्र, वो बल कितना होगा, हमने कहा किसके कारण लगेगा, दूसरे के कारण, किस पर लगेगा, पहले पे, तो जिस पर लगता है उसको पहले लिखते हैं, जिसके कारण लगता है उसको बाद में। तो वेक्टर एफ वन टू कितना हो जाएगा, आई बी एल, तो आई क्या, पहले में करंट फ्लो हो रही, किसके कारण, चुंबकीय क्षेत्र के कारण, दूसरे के कारण, एल वही है सबकी। तो अब इसमें क्या हो जाएगा, I one वही, बी टू तुमको पता है mu naught upon two pi into I two upon R into L, तो एफ वन टू, और ये प्रति एकांक निकालना होगा तो इसको डिवाइड में ले आएंगे हम लोग, तो vector F one two equal to क्या, ये प्रति एकांक पर लगने वाला है ना, इसको ढंग से लिख लो, mu naught upon two pi into I one I two upon R, ये भी प्रति एकांक पर लगने वाला बल है ना। अब हमने क्या देखे, दो इक्वेशन बनी, एक इक्वेशन दो ये हो गई, पहली इक्वेशन ये हो गई, कहाँ गई पहली इक्वेशन ये, तो इक्वेशन वन और दो से from equation one and equation two दोनों को जोड़ा, क्यों जोड़ा नहीं मतलब दोनों देख रहे हैं। ये देखिए इसका भी mu naught upon two pi into I one upon I two upon क्या लिखा हुआ आर, इसमें भी mu naught upon two pi into I one I two upon क्या लिखा हुआ आर लिखा हुआ है। तो हम लोगों को दिख ही रहा है। तो हमने क्या कहा, <coughs> हमने क्या देखा कि ये आपस में बराबर हैं, तो ये किस में बराबर होंगे, आपस में बराबर होंगे। देखो ये पूरा आपस में बराबर, ये आपस में बराबर, तो एफ टू वन किसके बराबर, एफ वन टू के।
लेकिन अभी मैंने डायरेक्शन को मैच नहीं कराई, मैं उसको भी देखता हूँ कि मैग्नीट्यूड में कैसे होंगे। ये अपोजिट होते हैं, कैसे होते हैं, क्यों, अभी हम देखते हैं। पहले के कारण दूसरे बल लग रहा। अच्छा, इस पे धारा कैसे प्रवाहित हो रही है, ये फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लगाया जाए, इस पर लगने वाला बल, इस पर लगने वाला बल, तो देखो चूंकि इस, अ, प-, अ, किस पर लगने वाला, इस पर लगने वाला बल हम लोग देखते हैं, धारा कैसे प्रवाहित हो रही है, हम्म, धारा कैसे प्रवाहित हो रही, ऊपर की ओर है ना, धारा की दिशा क्या होती है, ये होती है। तो ये अगर ऊपर की ओर है, कैसे है, ऊपर की ओर है ना, धारा को हम ऊपर करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड को कहाँ करेंगे, अंदर करेंगे। देखो क्रॉस का मतलब कहाँ, अंदर, तो ये बल ऐसे दिखा रहा है, ये ऐसे, तो हमको क्या दिखा, इस पर लगने वाला बल ये है, ठीक। ये क्या है, एफ टू वन, गुड। इस पर लगने वाला बल देख लेते हैं। मैंने चुंबकीय क्षेत्र, इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र कैसा होगा ये नहीं देखे थे क्या तुम लोग, ये भी देख लो। ये तुम्हारा ये है, ऐसे ही देख लेते हैं, कैसे देख लेते हैं <laughs> ये धारा और ये हाथ को कर्ल किया और ऐसे निकालेंगे, तो यहाँ पे तुमको क्या दिखेगा, चुंबकीय क्षेत्र बाहर निकलते हुए, और जब बाहर आता है तो किस में बनाते हो, ऐसे, ठीक। तो बी टू की डायरेक्शन ऐसी होगी, ठीक, ऐसे मतलब बाहर की ओर, तो बी टू ऐसे, करंट ऊपर, तो करंट को ऊपर, बी टू को कहाँ करोगे, बाहर। अब बताओ चुंबकीय क्षेत्र ये, ठीक। तो हमको क्या दिखा, ये हमारा चुंबकीय क्षेत्र क्या हो गया, एफ वन टू। अच्छा, दोनों क्या एक दूसरे की तरफ हैं, तो क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, डायरेक्शन कैसी, अपोजिट। और जब अपोजिट होती है तो हम क्या कहते थे, यही ग्रेविटेशन में भी यही हमने देखा था कि अपोजिट होते थे, लेकिन तो अपोजिट का हमने साइन बना दिया, ठीक। तो हमको यहाँ से क्या समझ में आया कि लगने वाला बल कितना है, हमने यहाँ से निकाल लिया। और इसे एम्पियर का नियम क्यों कहा जाता है, हम यहाँ से वन एम्पियर करंट की डिफिनेशन बना लेते हैं। कैसे बनाते हैं वन एम्पियर करंट की डिफिनेशन, उसके लिए मैंने कुछ प्रॉपर्टी रखी और उस पर काम किया। मैं इसको मिटा देता हूँ, फिर वन एम्पियर करंट की डिफिनेशन बनाते हैं कि वन एम्पियर की करंट की डिफिनेशन क्या होती है। वन एम्पियर की करंट की डेफिनेशन, उसके लिए उन्होंने क्या किया, दो चालक तार वो ऐसे ही लेते हैं ये, और इसको क्या कराते हैं ऐसे, यहाँ पे एक रोलर बांध देते हैं, रोलर के बाद नीचे वेट लटका देते हैं। ये यहाँ पे वेट है ना, ये रोलर होता है, यहाँ पे वेट लटकाया जाता है और इसमें करंट I one flow कराते हैं, इसमें करंट I to flow होती। डायरेक्शन एक जैसी है तो हमने क्या देखा देखा था, अट्रैक्शन होता है, आकर्षण लगेगा दोनों तार में क्या लगेगा, अट्रैक्शन लगेगा। अच्छा विपरीत फ्लो कराएं तब क्या होगा, एक बार मैं उनकी डायरेक्शन को केवल देख लेता हूँ, मैंने वहाँ नहीं कराया। तो एक में I one कराया, एक में आई टू, आई टू की डायरेक्शन बदल दो, ऐसे कर दो। अच्छा आप बताओ, ध्यान से देखना, आई टू कैसी, पहले ऐसे करते थे आप, अब ये कहाँ हो गया, इसको मुझको नीचे करना पड़ेगा, तो मैं नीचे करूँगा तो ये, अब तुमको ये क्या दिखेगा, पहले बाहर की ओर था, अब ये कहाँ हो गया, अंदर की ओर। गुड। और ये, ये पहले भी ऐसे था अंदर की ओर, तो ये हाँ तुम क्रॉस दिखाओगे तो बी वन ऐसे हो गया था, सॉरी बी टू और बी वन ये था। तो हमको क्या दिखेगा, मैं इसमें अब एम्पियर, अ, फ्लेमिंग के नियम से देख लेता हूँ कि उस पर कितना बल लगाएगा, इस पे बल कितना लगेगा, करंट ऊपर, मैग्नेटिक फील्ड अंदर, और ये कहाँ, बाहर की ओर। गुड। तो ये कहाँ, बाहर की ओर, कितना बाहर, किस, कौन बाहर, पहला ना। और मैं इस पे क्या देखता हूँ, इस पे भी देख लिया जाए, कहाँ है, अंदर की बाहर, अंदर। हाँ, ये मैग्नेटिक फील्ड अंदर, करंट, ये करंट को मैग्नेटिक फील्ड अंदर रखना ना, मैग्नेटिक फील्ड को आप अंदर रखेंगे, करंट को कहाँ करनी, नीचे, तो करंट को मैंने नीचे किया, ये वैसे जा रही, ठीक। तो हमको क्या दिखा, ये इधर की ओर एफ वन टू, अब ये एक दूसरे से एफ टू वन, अब ये कैसे दिख रहे हैं, एक दूसरे से दूर। कब, जब करंट की डायरेक्शन कैसी, अपोजिट। तो मैंने नियम क्या बना लिया, जब दो समान धारावाही, जब मैं तो क्या करता हूँ, दो सम-, धार, समांतर धारावाही चालकों में है ना, धारा एक दिशा में प्रवाहित कराता हूँ तो उनके बीच आकर्षण लगता है, और जब विपरीत दिशा में कराता हूँ तो उनके बीच क्या लगता है, प्रतिकर्षण लगता है। तो हमने यहाँ से नियम बना लिया, याद कर लिया। अब एम्पियर की डेफिनेशन बनानी तो उसमें मेरा ये काम ही नहीं है। मेरा क्या काम है वहाँ कि केवल ये देखना है कि केवल हमने कहा एक ही डायरेक्शन में करा रहा है तो अट्रैक्शन ही लग रहा है, I one ये आई टू हो गई। अब एक ही डायरेक्शन में है तो अट्रैक्शन ही लगेगा, और अट्रैक्शन लगेगा तो तार क्या होते, अंदर की ओर भगेंगे, अंदर की ओर भगने का मतलब ऐसे हो जाएगा ये, है ना। और जब करंट फ्लो करा दोगे तो हम लोग क्या कराते हैं, इसको कस देते हैं कि ये इधर की ओर ना आए, ठीक। ये ही चलेगा, ये नहीं आएगा, ये अपनी जगह पे रहेगा। क्यों? क्योंकि मैंने इसको कसा हुआ है, पूरा पूरा बंधा हुआ है, और इसको केवल मैंने ऊपर ही बांधा है कि अट्रैक्शन हो तो अंदर चला जाए और रिपल्सन हो ऐसे आ जाए। तो ये अंदर गया, वेट उसमें नहीं मैंने लटकाया था, जैसे ही अंदर गया, जितना अंदर गया मैंने उतने का वेट लगा दिया, और फिर ये अपनी पोजीशन पे आ जाता है। तो मैंने कहा कि मेरा नियम क्या है, एफ इक्वल टू क्या पढ़े थे हम लोग, mu naught upon two pi into I one I two upon R into L. केवल मैं एफ की बात करूं, क्यों? क्योंकि दोनों के बीच बल यही लगेगा ना, डायरेक्शन का कोई मतलब ही नहीं भी। और ये आकर्षण बल है, एक ही दिशा में करंट फ्लो हो रही। मैंने कहा कि मैं आई, मैंने कहा कि मैं इनके तार को जो लिया हूँ, मैं एक मीटर लंबे तार लेता हूँ, एक मीटर दोनों लंबे, एक मीटर लंबे, कितने तार, दोनों तार, है ना।
उनकी बीच की दूरी आर को मैंने कितना ले लिया, एक मीटर, एक मीटर दूरी पे रखता हूँ, एक मीटर डिस्टेंस कितनी रखी, एक मीटर, दो एक मीटर लंबे तार लिए, एक मीटर की दूरी पे रखा और उनमें जो करंट फ्लो कराई उस करंट का मैंने नाम दिया कितना, I one और आई टू आपस में बराबर थे और उसको मैंने क्या कह दिया, वो एक एम्पियर है। है कितना हमको नहीं पता था, क्यों? क्योंकि मैंने कहा कि वो मैं वो जितना भी होगा मैं उसको वन यूनिट ही मानता हूँ और उसको कितना नाम दिया गया, वन एम्पियर। तो एफ इक्वल टू यहाँ पे देख लो mu naught upon four pi की वैल्यू तुम लोगों को मैंने बताया था ten to the power seven होती है, एक टू यहाँ रखोगे तो एक टू इधर मल्टीपल में चला जाएगा, तो इसकी वैल्यू कितनी होती है, two, two into ten to the power seven. तो मैं इसको पहले ही लिख सकता हूँ, I one I to को तुमने आई माना था, कितना माना था, आई माना था, और आई को हमने कितना कह दिया, वन एम्पियर, और एल कितना, वन, और कितना आर को भी वन, तो फोर्स कितना लगेगा, two into ten to the power minus seven. और जब इतना फोर्स लगे तो हम कहते हैं कि उनके बीच लगने वाला करंट कितनी है, वन एम्पियर। तो वन एम्पियर की करंट कितनी होती है, जब दो धारावाही चालकों में धारा प्रवाहित कराने पर उनके बीच कितना बल काम करने लगे, दो गुणे दस की घात माइनस सात न्यूटन बल आरोपित हो, तो हम कहेंगे उनके बीच कितनी करंट फ्लो हो रही है, एक एम्पियर की करंट फ्लो हो रही। ठीक है, तो एक एम्पियर करंट कितनी है, जब एक एक मीटर के दो धारावाही चालक समांतर रखे हों, एक मीटर की दूरी पर स्थित हो और उनके बीच कितना बल कार्य कर रहा हो, two into ten to the power minus seven, तो उनके बीच लगने वाले, उनके उनमें प्रवाहित धारा कितनी होगी, वन एम्पियर होगी। ठीक है, ये याद रहेगा। तो हम लोग आज की क्लास को यहीं विराम देते हैं, फिर मिलेंगे अगले किसी अच्छे से लेक्चर में। अगला हम पढ़ेंगे एम्पियर का लूप नियम, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बोर्ड में कई बार पूछा गया है, ये भी पूछा जाता रहता है, तो इन चीज़ों को हम लोग याद रखेंगे, काम आता रहेगा आप लोगों को। चलिए आज की क्लास को यहीं पे विराम देते हैं। आप सभी को उज्जवल भविष्य की शुभकामनाओं के साथ, शुभकामनाओं देने के पहले आज सभी को आंग्ल नूतन वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। हम लोग 2019 से बहुत सारा कुछ झेल भी रहे हैं। उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में वुहान शहर में जब कोरोना का पहला वेरिएंट आया, फिर धीरे धीरे अपने यहाँ मार्च अप्रैल में 2020 में क्या लगा, कोरोना लॉकडाउन लग गया। उसके बाद बच्चे स्कूल नहीं जा पाए, एक साल झेले। फिर पिछले साल 2020 में कुछ दिन खुले, फिर इक्कीस में थोड़ा बहुत खुला, इक्कीस भी वैसे झेलते झेलते निकल गया। और फिर बाईस आया है, अब सुनने में आ रहा कि ओमिक्रोन की तीसरी लहर आ गई है, इससे हम लोगों को संभल के रहना है, बाकी बचाओ ही, क्योंकि कोरोना तीसरा साल आ गया, अभी तक वुहान में ये भी नहीं पता चला कि कोरोना कहाँ से फैला है, लगातार चलता ही जा रहा है। क्यों? क्योंकि अब अमेरिका भी क्या उसमें फंडिंग करता था, उसके बारे में हमें नहीं बताया जा रहा है, तो कैसे क्या है ये तो अपना पता चलता रहेगा, साइंटिस्ट का काम है। कुछ लोग कहते हैं कि ये क्या है कि जैविक हथियार चाइना ने बना लिए हैं, उनसे वार कर रहा है। तो आजकल हर तरीके से संभल के रहना। पहले हम लोग क्या हथियारों से युद्ध करते थे, अब कौन से हथियार हो गए? जैविक हथियार। जैसे कहते चाइना ने यही हथियार छोड़ दिया, पूरा विश्व परेशान, सारे देशों की क्या हो गई, अर्थव्यवस्था ठप हो गई, नहीं चला पा रहे हैं, पूरा लॉकडाउन लगा रहा, विश्व के सभी देश क्या महंगाई उनकी जो है कहाँ पहुँच गई, महंगाई इधर माइनस में पहुँच गई। तो ऐसा ऐसा हाल रहा कि हम लोग झेल रहे हैं, संभल रहे हैं, लड़ रहे हैं। पढ़ाई की भी क्या हालत है आप लोग समझ ही रहे होंगे। नेता लोग अपने चुनाव प्रचार भी कर रहे हैं, उसमें कोई भी कोरोना का स्तर नहीं, कोरोना केवल बच्चों की पढ़ाई में ही आ रहा है। तो इसीलिए पढ़ते रहिए, अपने भविष्य को बनाइए। चलिए सभी को शुभ रात्रि।